नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Crop Advisor पे। मैं आज आपको बताऊंगा गुलाबी सुंडी का जो बायोलॉजिकल कंट्रोल है, जैसे अपने feromon trap लगाते हैं तो किस प्रकार से ट्रैप लगानी है वो मैं आज आपको लाइव डेमो उसका दिखाने जा रहा हूं। जैसे अब नरमा ये फ्लावरिंग स्टेज पे इसमें फूल आने शुरू हो चुके हैं। देखिए फूल गुड्डी, छोटी छोटी फूल गुड्डी अभी लगी हुई है, तो अभी इसने फूल उठाने स्टार्ट किए हैं। तो देखते हैं किस प्रकार से हमें जो इसमें feromon trap लगाते हैं, किस प्रकार से लगाने हैं, कितने ऊंचे लगाने हैं और उसमें किस प्रकार से कैप्सूल लगता है, सभी चीज़ें आज आपको बताएंगे। और इसके अलावा कितनी इनकी आवश्यकता पड़ती है, प्रति एकड़ कितने ये लगाने हैं, किस प्रकार से लगाने हैं, वो आज आपको सभी प्रकार आपको बताएंगे। अब देखिए आपके सामने ये ये लगा हुआ है feromon trap. Feromon trap में देखिए इस प्रकार का ये feromon trap आता है, इस प्रकार से। ये देखिए इसमें इसमें ये ल्यूर लगाई जाती है और नीचे इसके इस प्रकार से ये पॉलीथीन की एक थैली होती है, जिसमें यहाँ से जो इसकी तितली है यहाँ से आके इसकी हार्मोन की खुशबू से ये आकर्षित होती है और इसमें चली जाती है। इसके बाद यहाँ ये कलेक्ट होते रहते हैं। ये थोड़ा जैसे इसकी प्लांट हाइट से थोड़ा ऊंचा लगाना चाहिए, जिससे कि ये जो तितली होती है रात्रिचर है, रात को ये आती है और जैसे इसकी हार्मोन की इसकी खुशबू इसको आकर्षित करती है, इसका जो अडल्ट होता है उसको आकर्षित करती है, तो ये यहाँ से अंदर चला जाता है और इसमें ये फंस जाता है। एक प्रकार का ये ट्रैप है। इस ट्रैप में देखिए भाई किसान भाइयों, ये इस इसमें फंसे हुए भी हैं। ये देखिए, ये इसके जो अडल्ट हैं, ये आपको दिख रहे हों तो ये फंसे हुए भी हैं इसके अडल्ट। ये देखिए यहाँ से इसको बांध दिया जाता है कि नीचे ये गिरे ना। तो इसके अडल्ट, ये इसका अडल्ट है, ये जो दिख रहा है आपको, ये मैं आपको दिखाता हूँ अगर कोशिश करते हैं। ये अब देखिए ये इसका अडल्ट है जो इसमें फंसा हुआ है। ये देखिए ये इसका अडल्ट है जो इसमें फंसा हुआ है। इस प्रकार से ये इसको लगाना है, क्रॉप से थोड़ा ऊंचा इसको लगाना है, जिससे कि इसमें जो अडल्ट हैं जो फंस सकें और अपनी क्रॉप को बचाया जा सके।
ये एक एकड़ में लगभग एक एकड़ में चार से पाँच लगते हैं। चार तो एक एकड़ में जैसे लगाएंगे तो चार तो इनकी कूंटों पर लगाने हैं और एक बीच में लगाना है। इस प्रकार से इसका डंडा जो बांस की एक लकड़ी ये गाड़ लेनी है और उसके बाद इसको ट्रैप को यहाँ से रस्सी से बांध देना है यहाँ से, और इसकी जो नीचे इस ये थैली है इसको बांध देना अच्छी तरह से, क्यों ये हिले हिले डुले ना ऐसे और अडल्ट बाहर ना जा पाए। कैसी लगी वीडियो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।